Hello Dear Students, Welcome to ATP Star, The Super Learning Platform Guys I hope कि आप लोगों की 10th board की preparation बहुत अच्छे से चल रही होगी और यदि आप साथ में सपना देख रहे हैं कि आपको future में doctor बनना है आपको neat exam crack करना है तो कहीं ना कहीं आप उसके लिए preparation जो है अभी से start कर सकते हैं और बहुत सारे जो आपके competitors हैं उनसे एक extra advantage ले सकते हैं तो आज के इस session में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप biology के अंदर early start करके बहुत सारे जो competitors हैं आपके जो आगे जाकर के future में need exam देने वाले हैं उनसे आगे निकल सकते हैं तो बचो वीडियो को last तक जरूर से देखना तो बचो start करते हैं सबसे पहले हमारे mind में question आता है कि how need exam is different from board exam तो बचो need exam एक competitive exam है जिसके through आप अपने मंचाहे college में जा सकते हैं और ये एक अच्छा hard work जो है effort जो है वो मांगता है और आप यदि अभी से preparation start करते हैं तो आपके doctor बनने की probability जो है वो काफी हत तक बढ़ जाती है बचो आप कौन से doctor बनना चाते हो मतलब क्या आप neurosurgeon बनना चाते हो आप physician बनना चाते हो आप cardio surgeon बनना चाते हो या orthopedic surgeon बनना चाते हो कि need exam अखिर क्या होता है क्या intensity है और board के लिए जो हम पढ़ रहे थे उससे कैसे यह different है तो बच्चो सबसे वैली बात है कि board exam में आपका target क्या होता है board exam में आपका target होता है कि मुझे 100% ले करके आना है मुझे 99% ले करके आना है या एक particular score पे पहुँचना है अब उस particular score पे बहुत सारे student हो सकते हैं हो सकता है कि 90% पे बहुत सारे student है फिर भी यदि आपके 90% आते हैं तो आप बहुत खुश होगे सब लोग आपके आसपास बहुत खुश होगे कि आपने एक अच्छा score जो है वो अच्छे score ला रहे हैं तो क्या वो सेम रैंक में है नहीं फिर भी रैंकिंग जो है उसके according उन्हें college जो है वो मिल रहे है तो यानि कि क्या हुआ नीट एक्जाम के लिए जब आप प्रिपैर कर रहे हैं तो वहाँ पर competition है वहाँ पर आपके अंदर एक feeling होनी चाहिए कि मिरेको सिर्फ मार्ग से अच्छे नहीं लाने मिरेको बाकी जो मेरे competitors हैं उनसे अच्छा perform करना है उनसे अच्छी rank लेकर क्या आनी है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि नीट एक्जाम में आपको best से best जो है वो करना होगा ताकि आपकी rank best से best आए और आपका अपना मंचाहा college मिल जाए ठीक है तो इस तरीके से हम देखते है कि नीट एक्जाम और board exam जो है वो काफी different type का होता है और यहाँ पर board exam में क्या होत आप फिर भी 11th में जाओगे मेहनत करोगे फिर 12th में जाओगे तो ऐसा चलेगा लेकिन नीट exam में जी जो marks में थोड़ा बहुत भी यही कम जादा होता है तो हो सकता है उससे आपके सपनों पे एक effect जो है wrong effect जो है वो आज आ सकता है क्यों क्योंकि यही आपने सोचा कि मेरे यह particular medical college में जाना है तो यही marks कम रह गया और by chance नहीं हुआ तो दिक्कत आ सकती है या आपको दुबारा से try करना पढ़ सकता है या आपको किसी और field में जाना पढ़ सकता है तो इसका मतलब क्या है कि आपको intensity समझनी होगी कि board में marks में थोड़ा बहुत कम जाता होने से कोई फरक नहीं पढ़ता है बट neat में बहुत फरक पढ़ जाता है तो इसलिए neat exam rank के उपर आपको focus करके चलना है आपके अंदर competition वाली feeling आनी चाहिए जो कि board में उतनी नहीं होती है तो यह competition वाली feeling यह दिए आपके अंदर है तो आपको करना क्या होगा now you have to condition yourself आपको अपने होगा अपने आपको adapt करना होगा उस environment के लिए जो आपको आगे face करना है यानी कि आपको competition के लिए अपने आपको prepare करना होगा competitive exam के लिए आपको prepare करना होगा और इसी preparation में बचो आपकी help करेगा ATP star ATP star पे early champion batch जो है बचो वो start हो चुका है early champion batch में यदि आपने enroll नहीं किया है त तो आप join कर सकते हैं early champion batch बचो ये batch का जो detail है वो आपको मैं अभी थोड़ देर में बता दूँगा और यहाँ पर description के अंदर बचो आप देखोगे तो direct link दिया हुआ है जिसके through आप इस batch को join कर सकते हो और इस batch में exactly क्या क्या होगा और कैसे हम आपको पढ़ाएंगे वो मैं आपको बताता रहूँगा सासाथ में आप वीडियो में बने रहो तो अभी आप समझ गए कि आपको क्या करना है आपको अपने आपको condition करना है कि situation के लिए आपको competitive exam के लिए अपने आपको prepare करना है तो कैसे prepare करना है क्या क्या करोगे बच्चों simple सी बात है आप अपने board की preparation के सासाथ में यानि बोर्ड के लिए तो आप अपने आपको prepare career है उसके सासाथ में आपको कुछ time निकालना पड़ेगा strong concepts जो है उनको strong करने के लिए ठीक है यानि यहाँ पर आपको क्या होना पड़ेगा यहाँ पर आपको conceptually conceptually strong होना पड़ेगा क्योंकि क्या होता है board exam में तो कई बार क्या होता है board exam में तो आप चीजे याद करके या रट के चलो समझ में नहीं आया तो हमने क्या कि हमने उसको अच्छे से पढ़ लिया याद कर लिया और as it is exam में लिख करके आ गए तो भी हम अच्छा perform कर सकते है marks नहीं होगा तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि आपको अपने आपको condition करना पड़ेगा आपके brain को कि वो रटने पर focus न करें बलकि चीजों को conceptually समझना start करें उसके लिए आपको अपना जो daily schedule है वो बहुत सही से plan करना पड़ेगा यानि आपको अपना schedule जो है वो बहुत ही अच्छे से plan करना पड़ेगा जहां पर आपने अपने study का time जो है वो properly divide किया हुआ है और वो जो आपकी पूरी study है उसके अंदर आप specially अपने आपको need exam के लिए prepare करने के लिए थोड़ा सा time at least two to three hour जो है वो per day आपको निकालना होगा और उस time पे यदि आप atp के early champion batch में है बच्छो तो आपको daily video lecture live class के through जो है हमारे expert teachers है even मैं भी जो आपको उस पर पढ़ाऊंगा और आपके जो concepts हैं 10th के related या वो concepts जो आपको आगे 11 12th class में काम आने वाले है नीट exam को crack करने के लिए ऐसे ही जो JEE की preparation कर रहे हैं उनको JEE exam crack करने के लिए जो concepts काम आ आने वाले हैं उन concepts को हम early champion batch में बच्चों के लिए बहुत clear कर देते हैं साथ में क्या होगा बच्चों साथ में आपको prepare करना पड़ेगा क्या आपको question practice करनी पड़ेगी यानि जाज जाद आपको क्या करना होगा question practice उसके लिए हम आपको DPP जो है वो provide करेंगे ताकि आपका approach हाला कि आपने term one exam दिया होगा तो उस exam में भी आपने mcqs type के question जो है वो किये आपकी practice थोड़ी सी बड़ी होगी ऐसे competitive exam के लिए और बचों हम आपको DPPs वगरा देंगे ताकि आपकी practice और अच्छी हो जाए साथ में regular test वगरा जो है बचों वो भी आपके होगे और इस त और आप extra edge आप extra advantage जो है वो ले चुके होगे बहुत सारे students के compare में जो की start करने वाले है अपनी preparation board के बाद में ठीके तो इस तरीके से आपको अपने आपको prepare करना है इसके बाद में यह दिया हम बात करें बचों कि कैसे 10th class की study जो है वो आपको help कर सकती है neat exam crack करने में तो इस तरीके से जो 11-12 का syllabus है या neat का syllabus है वो बिल्कुल अलग नहीं है वो इसी से related है बस 10th class में बहुत basic level पे थोड़ी थोड़ी बाती दी होती है 11-12 में वही क्या हो जाता है descriptive हो जाता है वही detail में आ जाता है तो 10th class में जो आप पढ़ रहे हो यह आप यह assume करके पढ़ों कि यह chapter neat में भी आते हैं यहां से question neat में भी आते हैं बस थोड़ा सा level up होता है तो आप यहां पर पढ़ते time ही चीजों को conceptually देखना स्टार्ट कर दोगे और क्या करोगे कि कुछ चीजों में यदि आपको doubt आ रहा है या आप कुछ चीजों की detail में जाना चाहते हो तो आप उ उससे आपको extra advantage मिल जाएगा तो 10 से नीट की पढ़ाई करें तो बिल्कुल different नहीं है बिल्कुल different नहीं है बलकि क्या है इसी का थोड़ा से advanced version या high level version जो होता है तो उस high level के लिए आपको क्या करना होगा prepare करना होगा especially biology में बात करूँ बच्चों तो biology में 10th class में कौन-कौन आप इन 10th के chapters को पढ़ोगे कि आपको need exam में help मिले तो बचों यहाँ पर यहाँ पर यहाँ हम life process chapter की बात करें जो आप पढ़ते हो तो उसमें क्या है उसमें different life process के बारे में दिया होगा है यानि उसके अंदर digestion के बारे में respiration, transport और how plant prepare food यह animals how animal digest food सारी बाते दी हुई है ठी बी जो आपके एक chapter में थोड़े थोड़े parts हैं अगली class में क्या होगा वही पूरा chapter बन जाएगा तो अभी से आप क्या कर सकते हो अभी आप अपनी पढ़ाई को थोड़ा extra shape देना चाहते हो आपके बास time है तो आप क्या कर सकते हो आप अपनी 10th के जो भी chapters पढ़रो मासे respiration पढ़ लिया तो इस तरीके से life process में digestive system, respiratory, circulatory, photosynthesis, respiration, transport implant ये chapters जो हैं वो दिये हो हैं और 11th में ये अलग-अलग chapters जो हैं उनको आप एक बार NCRT से go through हो जाओ आपको अच्छा फील होगा आपको थोड़ा और detail knowledge भी होगा आपको पता पढ़ेगा कि जो आप 10th में जो हम इस duration में cover करवा सकते हैं वो chapters आपको cover करवाने वाले हैं live classes में और कैसे आप उन classes को join कर सकते हो बच्चों मैंने भी बताया description में जो link दिया हुआ है उस link पे जाओ payment करो और आप early champion batch जो है उसे join कर सकते हो ठीक है then बच्चों इसके अलावा control and coordination nervous system, endocrine system है ठीक है ये भी 11th class में आपको chapter मिलेगा तो ये कुछ basic चीज़े हैं 10th class में और उसी को आपने यदि NCIT 11th से पढ़ लिया 11th class की NCIT से पढ़ लिया तो आपका थोड़ा और अच्छा level हो जाएगा then इसके बाद में how do organism reproduce, asexual reproduction क्या होता है, organism में asexual reproduction कैसे होते है, sexual कैसे होते है, plant में sexual reproduction कैसे होता है और human में कैसे होता है, ये सारी चीज़े दी हुगी है अब ये chapter 12th class में है, यानि mainly 12th class में आप इनके बारे में detail में पढ़ते हो, ठीक है, आप चाहो तो NCIT की book लेके रखो बीज़े, वहाँ से एक बार revise कर लो, then heredity and evolution, genetics और evolution 12th class का chapter है, तो 12th class में आप इनने cover कर सकते हो, ठीक है, तो अभी आपने just NCIT पढ़ा, और साथ में क्या 12th का NCIT लिया, और उससे थोड़ा-थोड़ा detail में देख लिया, then our environment, ecology, बचो ये जितने भी chapter यहाँ पर लिखे हैं न, जातर chapter जो है, वो neat exam के point of view से high scoring है, जादा weightage वाले chapter है, तो यदि आपने 10th में इन chapters को अच्छे से कर लिया, थोड़ा सा advanced level पर कर लिया, तो क्या होगा आगे जा करके आपको बहुत सारी चीज़े already आती होंगी, आप सीधे अच्छे questions की practice करना स्टार्ट कर दोगे, और आपका score starting से ही बहुत high रहेगा, जो भी आपके institute में exam होंगे उनके अंदर और आपका best is best result जो है, वो भी आएगा, नीट exam में, ठीके बचो, तो करना क्या ह आप जोइन करो, early champion batch, early champion batch जो है बचो, उसके जो भी feature से वो यहाँ पर लिखे हुए है, कि live lectures मिलेंगे आपको quota से, आप जोइन करते होंगे तो NTSC का crash course जो है, वो free मिलेगा, doubt solving facility मिलेगी, academic support मिलेगा, board के लिए, part test और full test मिलेंगे, major test series for board मिलेंगे, तो यह सारी चीज़े आपको मिलेगी, यानि आपको 10th board में भी proper support मिलेगा, ठीक है, fee detail की बात करें बचो, तो वैसे 9999 fee है, लेकिन बचो यदि आप ये code apply करोगे, champ 24, क्या है code, code है champ 24, caps में लिखना, तो यदि आप ये code apply करोगे बचो, तो आपका price जो है, वो रह जाएगा 9999, यानि बहुत ही अ जरूर से join कर लें, और इसके लिए description में जो link दिया है, उस link पे जा सकते हो, आप payment कर सकते हो, ठीक है बचो, तो आप लोग अच्छे से बढ़ाई करते रहो, और यदि आपने need to 24 को target रखा वाए, तो हम मिलते रहेंगे, और आपको important tips है, वो देते रहेंगा, आपकी preparation में help क करते रहेंगे, all the best